पाकिस्तान में बहुत ज्यादा लाइकिंग और डिसलाइकिंग की चीजें चलती रहती है। ऐसा पूर्व क्रिकेटर्स का मानना है कि Babar Azam जिन्हें पसंद करते हैं, जिनसे उनकी दोस्ती रहती है, उन्हीं को टीम में खेलने का मौका देते हैं। और यह बयान आप लोगों ने बहुत बार सुनी भी होगी, इसमें कोई नया नहीं है। लेकिन इस पर Usman Qadir ने चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा है कि Babar Azam मेरा childhood Friend है, लेकिन जब मैंने पाकिस्तान के लिए डेब्यू किया था तब Babar Azam कप्तान नहीं थे, तब मिसबाउल हक ने मुझे बुलाया था और अब पाकिस्तान की टीम में मुझे उन्होंने शामिल किया था। इसमें बाबर का कोई योगदान नहीं था। और जब कोई नया कप्तान बनता है तो उनके पास इतनी अथॉरिटी नहीं होती है कि वो अपने बचपन के दोस्त को अगर खिलाना चाहे तो वो खिला ले। कप्तान होना किसी भी टीम के लिए बहुत बड़ी बात होती है और वो अपना हमेशा बेस्ट प्लेइंग इलेवन ही लेकर उतरते हैं। मैं अपनी काबिलियत के दम पे पाकिस्तान की टीम में मुझे शामिल किया गया था, ना कि Babar Azam की वजह से मैं पाकिस्तान टीम में शामिल हुआ था। इसके अलावा Usman Qadir, मैं आपको बता दूं कि महान स्पिनर अब्दुल कादिर के बेटे रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया में क्रिकेट खेले, वहां पे बीबीएल भी खेले, अब जो है पाकिस्तान सुपर लीग में भी खेलते, पाकिस्तान टीम का हिस्सा भी रहे हैं। और इन्होंने चुप्पी तोड़ते हुए, क्योंकि लगातार Usman Qadir पे यही बातें होती रही है कि नेपोटिज्म चलता है, Babar Azam का जो फ्रेंड है उन्हीं को मौका मिलता है। लाइक इमामुल हक पर भी काफी ज्यादा ये बातें चली है, क्योंकि इमाम और बाबर की अच्छी खासी दोस्ती है, लेकिन लोग परफॉर्मेंसेज नहीं देखते, वो सीधा देखते हैं कि किसका कौन से दोस्त है। Babar Azam के खिलाफ तो एक पूरी मीडिया ही, पाकिस्तान की जो कराची मीडिया माफिया, वो लगातार टांग खींचने में लगे हुए रहते हैं, पुल डाउन करने में लगे हुए रहते हैं। लेकिन Usman Qadir ने जो ये बयान दिया है, ये कहीं ना कहीं उन सारे लोगों के गाल पर जोरदार तमाचा है। आपको बता दें कि साल 2020 में जिम्बाब्वे के खिलाफ रावलपिंडी में Usman Qadir ने अपना डेब्यू मैच खेला था। अभी तक 17 टी ट्वेंटी मैचेस खेल चुके हैं और ओडीआई मैचेस भी जो है Usman Qadir Pakistan team के लिए खेल चुके हैं। लेकिन वो खेले इसलिए क्योंकि उनमें कहीं ना कहीं काबिलियत दिखी थी पाकिस्तान चीफ सेलेक्टर को, मिसबाउल हक वगैरह को, तभी जाकर वो पाकिस्तान टीम का हिस्सा है। खैर, ये लाइकिंग डिसलाइकिंग वाली बातें तो चलती ही रहती है, हमेशा चलती भी रहेगी और इस चीज से पीछा तब तक Babar Azam नहीं छोड़ छुटा सकते हैं जब तक कि वो कप्तानी के पद से वो हटे ना। तो ये चलता रहेगा और Usman Qadir भी खूब मजे ले रहे हैं इसका। धन्यवाद।